सेवा जोहार साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारे कोयतुर समुदाय का जल जंगल जमीन और कृषि से बहुत ही गहरा संबंध है। आज के वीडियो में हम कृषि से जुड़े ही कुछ शब्दार्थ, वाक्य और क्रियाओं को बोलना गोंडी भाषा में सीखेंगे। तो साथियों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि खेत को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं। खेत को हमारी गोंडी भाषा में नेल या दिप्पा के नाम से जानते हैं। अगर हमें मैं खेत जा रहा हूँ को गोंडी भाषा में बोलना है तो हम कहेंगे नना नेल हंतना। इस वाक्य में मैं के लिए नना उपयोग किया गया है और खेत के लिए नेल। इसी तरह जा रहा हूँ को गोंडी भाषा में हंतना कहते हैं। या आप यह बोल रहे हो कि मैं खेत गया था या मैं खेत नहीं जाऊंगा या मैं खेत जाऊंगा या नहीं जाऊंगा, तो इसके लिए कुछ शब्दार्थ मैं आपको बताता हूं जो आप इस वाक्य में जा रहा हूं की जगह उपयोग कर सकते हैं और नया वाक्य बना सकते हैं। जैसे गया था को गोंडी भाषा में हंजी या दाईसी कहते हैं। उसी तरह नहीं गया था, इसे हनवाके या दाईवाके कहते हैं। जाऊंगा, इसे गोंडी भाषा में हनका या दाईका कहते हैं। इसी तरह नहीं जाऊंगा को गोंडी भाषा में हन्नोन या दायोन कहते हैं। या मान लीजिए आप किसी को पूछ रहे हो कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे निमे बेगे दांतोन या निमे बेगे हंतोन। इस वाक्य में आपके लिए निमे उपयोग किया गया है और कहाँ के लिए बेगे तथा जा रहे हो के लिए हंतोन, इन गोंडी शब्दों का उपयोग किया गया है। आजकल हमारे खेतों में धान की बुआई चल रही है। धान को हमारी गोंडी भाषा में वंजी के नाम से जानते हैं। बहुवचन में आप इसे वंजिंग कह सकते हैं। चलिए अब धान की बुवाई से संबंधित कुछ वाक्य गोंडी भाषा में सीखते हैं। अगर आप किसी को पूछ रहे हो कि धान की बुवाई हो गई क्या, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे वंजिंग विथची आतुंग बा।
इस वाक्य में धान के लिए वंजिंग उपयोग किया गया है तथा हो गया के लिए आतुंग बा, इन गोंडी शब्दों का उपयोग किया गया है। बचता है बुआई। बुआई करना को वैसे तो गोंडी भाषा में वीताना कहते हैं, पर वाक्य के अनुसार इसमें थोड़ा बहुत बदलाव आ सकता है। जैसे बुआई करो तो इसे गोंडी भाषा में एक वचन में वीता कहेंगे और बहुवचन में वीतट कहेंगे। उसी तरह बुआई मत करो, इसे गोंडी भाषा में एक वचन में वीतमा कहेंगे और बहुवचन में वीतमट कहेंगे। अगला है बुआई कर रहा हूँ, तो इसे गोंडी भाषा में एक वचन में वितांतना तथा बहुवचन में वितांत्रोम कहेंगे। अगला है बुआई कर रहा था, इसे एक वचन में वितिंदान और बहुवचन में वितिंदोम कहते हैं। अगला है बुआई करूँगा, तो इसे एक वचन में वीतका और बहुवचन में वीतकोम कहा जाता है। कई बार हम बुआई करके या बोकर ऐसा शब्द का उपयोग भी करते हैं, तो इसे गोंडी भाषा में वीतची या वीतचिकुन कहते हैं। बढ़ते हैं आगे। अगर आपको धान की बुआई करना है तो बिना खेत की जुताई के तो यह संभव नहीं है। अब जानते हैं जुताई से संबंधित वाक्य और शब्दार्थ। जैसे मैं हल चला रहा हूँ या मैं जुताई कर रहा हूँ, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे नन्ना नांगेल पुहांतना। इस वाक्य में मैं के लिए नन्ना, हल के लिए नांगेल और चला रहा हूँ या जुताई कर रहा हूँ के लिए पुहांतना, इन गोंडी शब्दों का उपयोग किया गया है। अब जानते हैं कुछ शब्दार्थ। जैसे हल को गोंडी भाषा में नांगेल या नांगल कहते हैं। इसी तरह जुताई करना, इसे गोंडी भाषा में पुहाना या पुहिना कहते हैं। अगला है जुताई करो, तो इसे एक वचन में कहेंगे पुहा और बहुवचन के लिए पुहाट।
इसी तरह जुताई मत करो, इसे एक वचन में कहेंगे पुहमा और बहुवचन में कहेंगे पुहमाट। बढ़ते हैं आगे। अगला है जुताई कर रहा हूँ, तो इसे कहेंगे पुहांतना। अगला है इसी वाक्य का बहुवचन जुताई कर रहे हैं, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे पुहांत्रों। इसके बाद है जुताई करूँगा, तो इसे एक वचन में पुहका कहेंगे और अगर आप कह रहे हो कि जुताई करेंगे बहुवचन में, तो इसे पुहकोम कहेंगे। अगला है जुताई कर रहा था, तो इसे एक वचन में कहेंगे पुहंदान या पुहिंदान और बहुवचन में इसे कहेंगे पुहिंदोम। साथियों, वीडियो थोड़ा लंबा बन गया है, पर अगर आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी समझ आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ जिन्हें गोंडी भाषा नहीं आती उनके साथ शेयर कीजिए। साथ ही अगर आप इस वीडियो का सेकंड पार्ट या थर्ड पार्ट चाहते हैं तो कमेंट करिए। वैसे तो इस वीडियो में मैंने आपको ज़्यादा कुछ बताया नहीं, पर फिर भी जितने शब्द और वाक्य मैंने आपको बताए हैं उनका आप उपयोग करके एक से अधिक वाक्य बना सकते हैं। अगर आपको कहीं पर गोंडी भाषा में कुछ समस्या आ रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं।
साथियों, मेरा वीडियो जो अभी तक देख रहे हैं ना, मैं उनसे अनुरोध करूंगा कि
अब तक का आपका मेरे साथ क्या अनुभव रहा, मुझे कमेंट करके आप बताइए।
मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए शब्द और नए वाक्यों के साथ। सीखते हैं कुछ गोंडी भाषा में नया। तब तक के लिए सेवा जोहार।